Hi friends, welcome to my YouTube channel Magical Education once again. दोस्तों, आज हम लोग uptet 2015 का जो पेपर है उस पर डिस्कशन करने वाले हैं। आज हम लोग सामाजिक अध्ययन एवं अन्य विषय में आए हुए 30 क्वेश्चंस के आंसर्स को मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, ये वीडियो हमारा पार्ट टू है, मतलब कि जो जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि जो सामाजिक अध्ययन वाला जो पोर्शन होता है उसमें 60 क्वेश्चंस आते हैं। तो स्टार्टिंग के जो 30 क्वेश्चंस थे उसका मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसको आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। अब बाकी के जो 30 क्वेश्चंस हैं जिसका पार्ट टू के नाम से ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है, तो आप इसको भी जरूर देखिएगा क्योंकि सभी क्वेश्चंस आपके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं। एक बात मैं आपको और कहना चाहूँगा दोस्तों कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके के आपके बहुत से काम के वीडियोस जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं हम लोग हमेशा अपलोड करते रहते हैं और ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास वीडियोज़ हमेशा टाइम टू टाइम पहुँचते रहें। तो चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि जेली में कितना प्रतिशत कुल घुलनशील ठोस पाया जाता है। दोस्तों, इसका आंसर है 65%। जेली में 65% घुलनशील ठोस पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि चित्रकला के तत्व होते हैं, चित्रकला के कौन-कौन से तत्व होते हैं इसके बारे में हम लोग को बताना है। तो पहला ऑप्शन है वर्ण एंड तान, ये भी ये होता है। पोत एवं अंतराल ये भी होता है। रेखा एवं रूप ये भी होता है। तो इसका मतलब आपका जो चौथा ऑप्शन है उपयुक्त सभी, ये आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें दोस्तों कि विरोधी रंग कौन से होते हैं। दोस्तों, लाल और हरा एक दूसरे के जस्ट अपोजिट, मतलब एक दूसरे के विरोधी रंग कहे जाते हैं, इसीलिए आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि आधुनिक भारतीय कला का पितामह कौन था। मतलब मॉडर्न जो इंडियन आर्ट है उसके जनक, उसके पितामह कौन है, तो उनका नाम है अवनींद्र नाथ जी। तो अवनींद्र नाथ जी आधुनिक भारतीय कला के पितामह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है दोस्तों कि कलानुक्रम के अनुसार सही क्रम में चुने। तो इसका जो चौथा ऑप्शन है वो सही क्रम है। सबसे पहले मुगल शैली, फिर पहाड़ी शैली, फिर कंपनी शैली और फिर बंगाल शैली। तो ये आपका सही है, आपको इसी क्रम में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ सारंग देव द्वारा रचित है, मतलब किस ग्रंथ को सारंग देव जी ने लिखा था? तो वो है संगीत रत्नाकर। संगीत रत्नाकर नाम का ग्रंथ सारंग देव द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है दोस्तों कि आमद शब्द संबंधित है, मतलब आमद आमद शब्द किस चीज़ से संबंधित है, तबला से कि गायन से कि सितार से कि नृत्य से? तो दोस्तों इसका सही आंसर है नृत्य, मतलब डांस। आमद वर्ड डांस से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बंची टॉप एक बीमारी है, वो किससे होती है, मतलब किस फल के द्वारा होती है? तो केला मतलब बनाना के द्वारा बंची टॉप नामक बीमारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि फर्टिगेशन का संबंध है। दोस्तों फर्टिगेशन का संबंध जल और उर्वरक देने से होता है, तो इसका जो चौथा ऑप्शन होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मुरब्बा बनाने के लिए अनुपयुक्त फल है, मतलब किस फल के द्वारा मुरब्बा नहीं बनाया जा सकता? तो इसका सही आंसर है संतरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मांसपेशियां किस कार्य में सहायक होती हैं? पहला ऑप्शन है शरीर को सुडौल और आकर्षक बन आकर्षक बनाने में, बिल्कुल सही बात है। शरीर की गतिशीलता में, ये भी सही है। रक्त परिसंचरण में, ये भी सही है। मतलब कि हमारा तीनों ऑप्शन सही है, तो आप चौथा ऑप्शन टिक करेंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है दोस्तों कि मनुष्य को व्यायाम कब करना चाहिए? भोजन के पश्चात बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर आप भोजन के पश्चात करेंगे तो आप वोमिटिंग कर सकते हैं। रात्रि में, रात्रि में भी नहीं करना चाहिए, जब भी समय मिले, ऐसा नहीं है। आपको व्यायाम हमेशा प्रातःकाल करना चाहिए और खाली पेट करना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों कि मनुष्य का मस्तिष्क कहाँ होता है? पहला ऑप्शन है उदर मतलब पेट में, बिल्कुल नहीं। मस्तिष्क मतलब आप तो समझ समझ ही गए होंगे दोस्तों, ब्रेन की बात कर रहा है, तो ब्रेन पेट में तो होता नहीं। वक्ष मतलब चेस्ट, हमारे ब्रेस्ट में तो होता नहीं है, मुख में भी नहीं होता। कपाल, कपाल का मतलब होता है स्कल, इंग्लिश में कहते हैं, खोपड़ी भी कहते हैं इसको, तो खोपड़ी या कपाल में ही हमारा मस्तिष्क होता है, तो इसका थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है दोस्तों कि फुटबॉल का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच कब हुआ था? तो दोस्तों फुटबॉल का जो पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच हुआ था वो 1872 मतलब 1872 में हुआ था। सैयद मोदी को किस खेल के लिए भारतीय राष्ट्रीय पदक मिला था? तो सैयद मोदी जी को बैडमिंटन के लिए भारतीय राष्ट्रीय पदक दिया गया था। ओलंपिक ध्वज में कितने चक्र होते हैं? तो दोस्तों आप ओलंपिक का फ्लैग देखिएगा, ध्वज देखिएगा, झंडा होता है ध्वज मतलब, तो उसमें देखिएगा तीन रिंग ऊपर और दो रिंग उसके जस्ट नीचे होती है, मतलब टोटल पांच रिंग होती है उसमें, ठीक है। तो इसका जो डी ऑप्शन है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दोस्तों कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो दोस्तों कबड्डी में टोटल बारह खिलाड़ी होते हैं, दो टीम होती है, हर टीम में छः खिलाड़ी होते हैं, तो छः छः करके बारह खिलाड़ी कबड्डी में होते हैं। राग पीलू किस वर्ग में आता है? पीलू एक राग है जो कि संकीर्ण वर्ग में आता है, संकीर्ण मतलब नैरो, संकीर्ण वर्ग में राग पीलू आता है।
किसका उपनाम गलत है? तो दोस्तों इनायत हुसैन जी का उपनाम प्राण प्रिया नहीं है, तो इसलिए ये आपका जो चौथा डी ऑप्शन है वो सही ऑप्शन होगा। भोजन में सबसे अधिक कैलोरी किसमें होती है? तो वसा जो फैट होता है दोस्तों उसमें सबसे ज़्यादा कैलोरी होती है, तो आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है फैट वसा, वो आपका सही आंसर है। राज्य विधानसभा की अधिकतम संख्या, दोस्तों राज्य विधानसभा में अधिकतम 500 सदस्यों की संख्या हो सकती है, उससे ज़्यादा नहीं, तो आपका बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर मतलब भीमराव अंबेडकर जी ने निम्न में से कौन से अधिकारों को संविधान का हृदय और आत्मा कहा? तो इसका तीसरा जो है ऑप्शन आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सोनालिका किस फसल की किस फसल की प्रजाति है? दोस्तों सोनालिका गेहूं की एक प्रजाति होती है, तो गेहूं आपका सही ऑप्शन होगा, इसका मतलब सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। बाजरा के लिए बीज दर है, दोस्तों इस वक्त बाजरा का जो बीज दर है वो चार किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के मार्केट प्राइस है इस वक्त, तो बाजरा जो होता है वो चार किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के दर से आपको मिल जाएगा मार्केट में, तो इसका बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सिंचाई की किस विधि में सर्वाधिक पानी की बचत होती है? तो टपक सिंचाई विधि में बहुत कम पानी इस्तेमाल होता है, तो इस विधि में हम कह सकते हैं कि सर्वाधिक मतलब सबसे ज़्यादा पानी की बचत की जा सकती है। गेहूं की प्रथम क्रांतिक अवस्था है, दोस्तों गेहूं की प्रथम क्रांतिक अवस्था होती है कल्ले निकालना, मतलब सी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। मृदा विज्ञान की वह शाखा जिसमें मृदा का अध्ययन पादप वृद्धि के दृष्टिकोण से किया जाता है उसे कहते हैं मृदा विज्ञान। मतलब दोस्तों मिट्टी के जो साइंस होता है, मिट्टी के बारे में जो पढ़ाई होती है उसके अध्ययन, और उसका अध्ययन किस लिए करना, पादप वृद्धि मतलब पौधों की वृद्धि के दृष्टिकोण से किया जाए, तो ये हम लोग आता है इडेफोलॉजी में, ठीक है। तो उस विज्ञान को, उस साइंस को हम लोग कहते हैं इडेफोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता असीमित नहीं है, इस पर कब प्रतिबंध कब प्रतिबंध लगाया जा सकता है? दोस्तों इस पर तीनों वजहों से प्रतिबंध लगाया जा सकता है, यदि राष्ट्र की एकता और अखंडता के पक्ष में हो, यदि संसद और न्यायालय न्यायालय की अवमानना या मानहानि हो, या लोक व्यवस्था, शिष्टाचार और सदाचार, इन तीनों वजहों से इस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो आपका जो चौथा ऑप्शन है उपयुक्त सभी, इन आधारों पर, उपयुक्त सभी आधारों पर मतलब इन तीनों के आधारों पर आप प्रतिबंध लगा सकते हैं, तो आपका चौथा ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कौन सा विषय राज्य सूची में उल्लिखित नहीं है और वो है नागरिकता। दोस्तों नागरिकता केंद्र सरकार की सूची में होता है, ठीक है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो नागरिकता राज्य की सूची में नहीं होता, इसलिए आपका सी ऑप्शन सही है।
और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किन आधारों पर राष्ट्रपति राज्यपाल को पद पदयुत पदच्युत कर सकता है। पदच्युत एक टफ हिंदी प्रोनाउंसिएशन है, मतलब किस आधार पर राष्ट्रपति राज्यपाल को नॉमिनेट कर सकता है या पोस्ट दे सकता है, ये को कह रहा है क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर ये है दोस्तों कि राज्यपाल की पोस्टिंग के लिए, मतलब राज्यपाल को अपॉइंट करने के लिए संविधान में कोई भी उल्लेख नहीं किया गया है। ठीक है, तो ये थे दोस्तों 30 और क्वेश्चंस जो कि आपसे 2015 यूपीटेट में पूछे गए थे सामाजिक विषय में। I think कि आपको सारे क्वेश्चंस का सही आंसर मिल गया होगा। अगर आपको सही आंसर सारे मिल गए हों तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है दोस्तों, और इसी तरीके से वीडियोस देखते रहिए। अगर आप कुछ हमें एडवाइस देना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए, और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। और साथ ही जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे तो एक नोटिफिकेशन बेल आएगी, उसको भी ऑन कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो आपको तुरंत उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाए। तो इसी तरीके से वीडियो देखते रहिए दोस्तों। See you, have fun.